Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए लाया हूँ एक प्रॉब्लम का सॉल्यूशन। अगर आपने अपने कंप्यूटर पे ब्लू स्टैक इंस्टॉल कर रखा है, ब्लू स्टैक क्या है, यह एक एमुलेटर है, तो इसके थ्रू हम जो है इंस्टॉल करके आप मोबाइल के गेम को कंप्यूटर में खेल सकते हैं। तो इसका वीडियो मैंने पीछे डाल रखा है, उसका डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, वो देखना चाहो तो आप देख सकते हैं। तो अभी इसमें क्या एरर आ रही है, इसमें है कि जब भी मैं इसे खोलता हूँ तो ये एक प्रॉब्लम आ रही है इसमें कि BlueStack is unable to use hardware assisted virtualization when Hyper V is enable, please disable Hyper V from control panel, check FAQ for details. ठीक है, तो हमारा ब्लू स्टैक जो है खुल नहीं पा रहा है, तो इसे कैसे करेंगे। अब कंट्रोल पैनल में अगर हम जाते हैं तो hyper-v का कोई सा भी यहाँ पे ऑप्शन दिखाई नहीं देता। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए देखते हैं कैसे करते हैं इसे। तो कंट्रोल पैनल खोलने के बाद आपको यहाँ पे आना है प्रोग्राम्स एंड फीचर पे। ठीक है, अगर ऐसा विंडो आपके स्क्रीन पे नहीं आ रहा है तो आपको यहाँ पे आना है, कैटेगरी व्यू अगर होगा आपका तो यहाँ से आप इसे चेंज कर लें लार्ज आइकन में। ठीक है, तो देखते हैं कैसे आते हैं। कंट्रोल पैनल मेरा यहाँ पे आइकन बना हुआ है इसलिए आ गया। आप यहाँ पे स्टार्ट पे जाके लिख सकते हैं कंट्रोल पैनल। ठीक है, मैंने लिख ओपन किया कंट्रोल पैनल और यहाँ से प्रोग्राम्स एंड फीचर में जाना है। प्रोग्राम एंड फीचर में जाने के बाद यहाँ भी आपको hyper-v नहीं दिखेगा। ठीक है, तो आपको यहाँ पे आना है। आप देख सकते हैं इस साइड में आपको एक दिखेगा, यहाँ पे turn on Windows feature and और ऑन और ऑफ। ठीक है, तो आपको इस पर क्लिक करना है। इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये कितना नंबर का है, बस शुरू में ही आपको स्क्रॉल करने की ज़रूरत नहीं होगी, आपको यहीं पे दिख जाएगा hyper-v. ओके, बस hyper-v को आप अनटिक कर दे और इसे कर दे ओके। ठीक है, ये बस दो तीन मिनट का समय लेगा या उससे कम में ही हो जाएगा काम। तो आप देख सकते हैं ये हो गया और यहाँ पे रीस्टार्ट नाउ का एक आ रहा है बटन। ठीक है, तो आपको इसे रीस्टार्ट कर देना है। ठीक है, तो मैं इसे डोंट रीस्टार्ट करके देखता हूँ अभी काम हुआ है या नहीं हुआ। अगर नहीं हुआ होगा तो फिर से इसे रीस्टार्ट कर देंगे। ठीक है, तो अभी मैं इसे डोंट रीस्टार्ट करता हूँ। अब एक बार मैं इसे ओपन करने की कोशिश करता हूँ, देखते हैं ये रन होता है या नहीं। तो ये अभी भी कह रहा है कि नहीं होगा, तो हमारा तो अनइंस्टॉल हो गया है, वहाँ से hyper-v ऑफ कर दिया हमने। तो अब इसे करते हैं रीस्टार्ट कंप्यूटर को। ठीक है, तो अभी अभी मैंने सिस्टम को रीस्टार्ट किया है। अब देखते हैं इसे ओपन करके होता है या नहीं। तो मैं इस पर क्लिक करता हूँ।
तो आप देख सकते हैं हमारा सक्सेसफुली ये रन हो चुका है। तो इसे लोड होने देते हैं, देखते हैं कितनी देर में ये ओपन होता है। तो आपको दिख ही गया होगा, शुरू में ये एरर आ रहा था, अब जैसे ही मैंने उसे ऑफ़ किया तो हमारा ये रन हो गया। और हाँ, रीस्टार्ट करना ज़रूरी है, आपको रीस्टार्ट करना होगा तभी ये काम करेगा। तो उम्मीद है ये छोटा सा वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।